हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर ट्वेल्व बीजीय व्यंजक प्रश्नावली 12.3 से क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए, यदि p बराबर माइनस दो है तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए हमें इसमें दिया गया है कि अगर p माइनस दो के बराबर है तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। फर्स्ट पार्ट देखिए दिया गया चार पी प्लस सात, तो हमें इसका मान निकालना है। तो देखिए चार पी प्लस सात इसका मान निकालना है। तो देखिए हमें क्या दिया गया कि p माइनस दो के बराबर है, तो यहाँ जहाँ p है उसकी जगह माइनस दो लिख लेंगे। तो देखिए चार ऐसे ही लिखा, p की जगह क्या लिखेंगे माइनस दो, तो ब्रैकेट में माइनस दो प्लस सात। अब देखिए चार को माइनस दो से गुणा करना है, तो देखिए चार को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा चार दूनी आठ। ठीक है, देखिए चार प्लस का है और ये माइनस है, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस के आठ, फिर प्लस सात। देखिए आठ माइनस का है सात प्लस का है, एक माइनस का एक प्लस का, जब एक माइनस का एक प्लस का हो तो माइनस करते हैं, आठ में से सात माइनस करेंगे क्या आएगा एक, और निशान बड़ी संख्या का आएगा, आठ बड़ा है इसके साथ माइनस का निशान है तो एक के साथ भी माइनस का निशान आएगा, तो आंसर क्या आया माइनस एक। अब सेकंड पार्ट देखिए दिया गया है माइनस तीन पी स्क्वेयर प्लस चार पी प्लस सात। अब हमें इसका मान निकालना है, माइनस तीन पी स्क्वेयर प्लस चार पी प्लस सात, इसका मान निकालना है। तो देखिए हमें दिया गया है पी किसके बराबर है माइनस दो के बराबर, तो यहाँ जहाँ जहाँ पी है उसकी जगह माइनस दो लिख लेंगे। तो देखिए माइनस तीन ऐसे ही लिखा, फिर क्या है पी का स्क्वायर, पी की जगह क्या लिखना है माइनस दो, तो पी का स्क्वायर यानी माइनस दो का स्क्वायर, फिर प्लस चार ब्रैकेट में क्या है पी, पी की जगह क्या लिखना है माइनस दो, फिर प्लस सात। अब देखिए माइनस तीन ऐसे लिखा, अब माइनस दो का स्क्वायर निकालना है, तो देखिए माइनस दो का स्क्वायर निकालना है यानी माइनस दो को दो बार गुणा करेंगे, माइनस दो गुणा माइनस दो। तो देखिए माइनस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा प्लस, दो को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा दो दूनी चार, तो क्या आया प्लस के चार, तो माइनस दो का स्क्वायर क्या आएगा चार, तो ब्रैकेट में लिख लेंगे चार। फिर देखिए प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस, चार को दो से गुणा करा क्या आया चार दूनी आठ प्लस सात। फिर देखिए तीन को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा तीन चौके बारह, ये माइनस है ये प्लस, माइनस को प्लस से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस बारह, यानी माइनस तीन को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा माइनस बारह, फिर माइनस आठ प्लस सात। अब देखिए दोनों माइनस के हैं, जब दोनों माइनस के हों तो प्लस करते हैं और साइन माइनस का आता है। तो देखिए बारह प्लस आठ क्या आया बीस, और साइन माइनस का आएगा यानी माइनस के बीस प्लस सात। देखिए माइनस में प्लस में, जब एक माइनस में एक प्लस में हो तो माइनस करते हैं। तो देखिए बीस में से सात माइनस करेंगे क्या आएगा तेरह, और निशान बड़ी संख्या का, बीस बड़ा है इसके साथ माइनस का निशान है, तेरह के साथ भी माइनस का निशान, तो आंसर क्या आया माइनस तेरह।
थर्ड पार्ट देखिए दिया गया है माइनस दो पी क्यूब माइनस तीन पी स्क्वायर प्लस चार पी प्लस सात। अब हमें इसका मान निकालना है तो देखिए पी हमें किसके बराबर दिया है? माइनस दो के। तो जहाँ जहाँ पी है उसकी जगह माइनस दो लिख लेंगे। तो देखिए माइनस दो ऐसे ही लिखा। फिर क्या है? पी का क्यूब, पी की जगह क्या लिखना है हमें? माइनस दो, तो माइनस दो का क्यूब, फिर माइनस तीन पी स्क्वायर है, पी की जगह क्या लिखना है? माइनस दो, तो माइनस तीन पी की जगह क्या लिखना है? दो, माइनस दो, तो माइनस दो का स्क्वायर, फिर प्लस चार पी, चार पी की जगह क्या लिखेंगे? माइनस दो, फिर प्लस सात, प्लस सात। अब देखिए माइनस दो हमने ऐसे ही लिखा, फिर क्या है? माइनस दो का क्यूब, तो माइनस दो का क्यूब निकालेंगे यानी माइनस दो को तीन बार गुणा करेंगे। तो देखिए माइनस दो को तीन बार गुणा करेंगे, माइनस दो गुणा माइनस दो गुणा माइनस दो। तो देखिए माइनस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा? प्लस, ठीक है, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा? माइनस, तो यानी माइनस माइनस प्लस, प्लस को माइनस से गुणा करा क्या आया? माइनस, फिर दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो क्या आया? माइनस आठ। तो माइनस दो का क्यूब क्या आया? माइनस आठ, तो ब्रैकेट में माइनस आठ, फिर माइनस तीन, फिर ब्रैकेट में क्या है? माइनस दो का स्क्वायर। तो देखिए माइनस दो का स्क्वायर कैसे आएगा? माइनस दो को दो बार गुणा करेंगे, माइनस दो गुणा माइनस दो। तो देखिए हमने निकाला था माइनस दो का स्क्वायर क्या आया? चार, तो माइनस दो का स्क्वायर क्या आएगा? चार। फिर देखिए ये प्लस है, ये माइनस है, प्लस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा? माइनस, चार को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा? चार दूनी आठ, फिर प्लस सात। फिर देखिए माइनस है माइनस, माइनस को माइनस से गुणा करेंगे क्या आएगा? प्लस, और दो को आठ से गुणा करेंगे क्या आएगा? दो अट्ठे सोलह, यानी प्लस के सोलह आया। फिर देखिए माइनस तीन को चार से गुणा करेंगे तीन चौके बारह। फिर देखिए माइनस आठ है प्लस सात है, ये माइनस में ही प्लस में, जब एक माइनस में एक प्लस में हो तो माइनस करते हैं, तो आठ में से सात माइनस करेंगे क्या आएगा? एक, और निशान बड़ी संख्या का आएगा, आठ बड़ा है इसके साथ माइनस का निशान है तो एक के साथ भी माइनस का निशान आएगा। अब देखिए दोनों माइनस के हैं तो पहले माइनस वालों को कर लेंगे, तो सोलह हमने ऐसे ही लिखा, जब दोनों माइनस के हों तो प्लस करते हैं, तो देखिए बारह में एक प्लस करेंगे क्या आएगा? तेरह, और निशान माइनस का आता है, तो तेरह के साथ कौन सा निशान आएगा? माइनस का। तो देखिए सोलह प्लस का है और तेरह माइनस का है, तो एक प्लस का एक माइनस का है तो माइनस करेंगे, सोलह में से तेरह माइनस करेंगे क्या आएगा? तीन, और निशान बड़ी संख्या का आएगा, सोलह प्लस का है तो तीन भी प्लस का आएगा, तो आंसर क्या आया? तीन। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.